आप सभी का स्वागत है आपकी चैनल डेली करेंट अफेर्स 24-7 में आज की वीडियो में हम देखेंगे एक से साथ अप्रियल के करेंट अफेर्स के टॉप पचीज सबसे इंपोर्टन कोशन्स और उनसे जुड़े कुछ जिवरी बाते हैं तो चलिए बिना कोई देरी किये शुरू करते हैं ये वीडियो पहला कोशन है विच यूनियन टेरिटरी गवर्मेंट अज लॉंस्ट आ फाइव टी एक्शन प्लान टू कॉम्बाट कोविड नाइंटीन तो कोरोना वाइरस महमारी का मुकाबला करने के लिए किस केंसासित पदेश सरकार ने एक पाँच टी कारियोजना शुरू की है तो इसका सही एंसर है ऑप्शन B दिल्ली अरविंद केजरीवाल की नेतरत्व वाली जो दिल्ली सरकार है इनोंने कोरोना वाइरस के प्रसार को रोकने के लिए एक पाँच सूत्रिय कारियोजना शुरू की है इस पाँचो टी में जो पहला टी है वो है ट्रेसिंग जिसमें सरकार ये ग्राफ बनाईगी कि कोरोना वाइरस किस तेजी से बढ़ रहा है और आगे कितने मामले देखे जा सकते हैं दूसरा है टेस्टिंग जिसमें लोगों को इस वाइरस के लिए टेस्ट किया जाएगा तीसरा है treatment जिसमें इस विमारी से संक्रमित लोग का इलाज करवाय जाएगा चौथा है teamwork जिसमें सभी लोग मिलकर काम करेंगे और पांचवा है tracking on monitoring जिसमें बाहर से आए गए लोगों पर नज़र रखी जाएगी दूसरा खुशन है the Tokyo Olympics 2020 has been postponed to dash 2021 तो जैसा कि हम जानते हैं कि इस साल जो Tokyo Olympics होने वाला था इसको अगले साल तक के लिए टाल दिया गया है तो ये अगले साल किस महिने में शुरू होगा तो इसका सही answer है option C July चल रहे coronavirus महामारी के चलते इस साल होने वाला Tokyo Olympics अब अगले साल 23 जुलाई से 8 अगस्त के बीच आयो जित किया जाएगा अभी तक जितने बार भी Olympic खेलों को टाला जाता था वो सिर्फ World War के case में टाला जाता था लेकिर ये 124 साल के Olympic इतिहास में पहली बार हुआ है कि किसी वाइरस के चलते इस खेल को टाला गया हो Question 3 Which state has announced a pay cut off government employees for March तो केसराज ने मार्च महिने में सरकारी करमचारियों के वेतन कटावती की गोशना की है तो इसका सही answer है Option D Both A and B मतलब महराष्ट और ते लगना इन दोनों ही राज सरकार ने सरकारी करमचारियों के वेतन कटावती की गोशना की है और इस कटेवे पैसे का इस्तेमाल उसका इस्तेमाल राज कुरुना वाइरस महमारी से लगने में करीगी और अगर अलग-अलग बात करें तो पहले महराष्ट देखते हैं तो महराज की राज सरकार ने गोशना की है कि राज के मुख्यमंत्री सहीद सभी नेताओं की सैलरी में से 60 पतीशत कटाओदी होगी वहीं राज के जितने भी क्लास वन और क्लास डू के ऑफिसर होंगे उनके सैलरी में से 50 पतीशत काटा जाएगा क्लास थ्री के करमचारियों के वेतन में से 25 पतीशत काटा जाएगा और क्लास थ्री से नीचे के करमचारियों के सैलरी में से कोई पैसा नहीं काटा जाएगा और वहीं अगर तेलगना की बात करें तो राज के मुख्यमंत्री सहीद सभी नेताओं के सालरी में से 75 पतीशित काटा जाएगा राज के IS, IPS, IFS ओफसर के सालरी से 60 पतीशित काटा जाएगा और वहीं उनके नीचे के वरगों के करमचारियों के सालरी में से 50 पतीशित काटा जाएगा और आखरी बात ये कि राज सरकार के सभी पेंचन धारकों के सालरी में से भी 50% काटा जाएगा अब अगर महाराज तो राज की बात करें तो यहां की राजधानी है मुंबई यहां के मुख्य मंत्री है श्री उधव ठाकरे और यहां के राजपाल है श्री भगत सिंग कोशियारी और वहीं अगर तिलगना की बात करें तो यहां की राजधानी है है हैदराबाद यहां के मुख्य मंत्री हैं श्री के चंसेखर राव और यहां की राजपाल हैं तामिल साई साउंडा राजन Question 4 The perks and privileges of former Chief Ministers of Dash have been withdrawn तो कहां के पूर्व मुख्य मंत्रियों के भत्तो और विशेशा दिकारों को वापस ले लिया गया है केन सरकार ने भी हाली में जम्मू कश्मीर से 1984 की धारा 3C को निरस्ट कर दिया है इस धारा के निरस्ट होने के बाद वहां के पूर्व मुख्य मंत्री जो अभी तक सुक सुविधा का लाब उठा पा रहे थे उन सभी को वापस ले लिया जाएगा अब अगर एक्जांपल की बात करें तो जम्मू कश्मीर के जितने भी पूर्व मुख्य मंत्री हैं उन्हें हर साल किराय के तौर पर 35,000 रुपए दी जाती थी हर साल टेलिफोन के लिए उन्हें 48,000 रुपए दिये जाते थे 1500 हर महीने बिजली बिल के तौर पर दिया जाता था और इसके सांचात उन्हें हर महीने कार, पेट्रोल, चिकित्सा सुविधाएं और ड्राइवर तक का खर्च दिया जाता था तो अब इस थारा तीन सी के हटने से ये सभी सुविधाएं वापस ले ली जाएंगी और इस खबर के सांचात खाली में केंद्रिय ग्री मंत्री अमिच्छा ने इगोशना की है कि नया नया बना केंद्सासिस प्रदेश जम्मू और कश्मीर को फिर से अब राज में बदल दिया जाएगा Q5. The Central Government will treat all medical devices as drugs from DASH. तो केन सरकार किस तारीक से सभी चिकित्सा उपकरनों को ड्रग्स के रूप में मानेगी? तो इसका सही अंसर है option A. 1 अप्रील. एक अप्रील से जितने भी चिकित्सा उपकरन होंगे वो ड्रग्स की शेरिनियों में आएंगे. अब अगर बात करें के ऐसा क्यों किया गया? तो भारत में जितने भी दवाईयां बनते हैं, उन सभी को टेस्टिंग के बहुत सारे स्टेजों से गुजरना परता है. लेकिन जितने भी चिकित्सा उपकरन होते हैं, जैसे कि सिरिंज हो गए, थर्मोमीटर हो गए, सीटी स्कैन के मशीन हो गए, ये सब बहुत सारे दुकान बिना लाइसेंस के भी बेच सकते हैं. और इसी के चलते इन्हें बनाने वाले इसकी क्वालिटी पर कोई खासा ध्यान नहीं देते. अब बात यह है कि इनकी क्वालिटी में खराबी के वज़े से भी तो लोगों की जान जा सकती है. तो इसलिए भारत सरकार ने गोशना की है, कि इन सब उपकरनों को भी अब ड्र क्वालिटी के चलते किसी भी मरीज की मृत्यू नहीं होगी. कुशन 6. विच आईएटी हैस लॉंच प्रान वायू अ लोग कॉस्ट पोर्टेबल वेंटीलेटर तो किस आईएटी ने कम लागत वाले पोर्टेबल वेंटीलेटर प्रान वायू को लॉंच किया है. तो पहले चुकि चल रहे कुरोना वायरिस महमारी में जो सबसे बड़ी दिक्कात आती है मरीजों में वो है सांस लेने में तकलीव. तो इसलिए इस मशीन की मांग बहुत बढ़ गई है. और ये जो उपकरन है ये बहुत महंगा आता है. मतलब 10 लाग रुपे से 25-30 लाँ रुपे त तो इसका सही एंसर है ओप्शिन A. IIT रूर्की और ये प्रान वायू IIT रूर्की ने एम्स रिशी केस के साथ मिलकर बनाया है. कहा जा रहा है कि इसकी कीमत होगी मात्र 25,000 रुपे और इसको ऐसा डिजाइन किया गया है कि अगर किसी छोटे-मोटे स्कूल या कॉलेज को भ इंडियन रेलवेज तो भारतिय रेलवेज दुआरा विक्सित वेंटिलेटर का क्या नाम है तो इसका सही एंसर है ओप्शन C. G1 वेंटिलेटर की भरती मांग के बीच भारतिय रेल की जो कपूर्थला रेल कोच फैक्टरी है इन्होंने 10,000 रुपे की लागत वाला एक वे 20,000 रुपे और कहा जा रहा है कि कपूर्थला रेल कोच फैक्टरी दिन के ऐसे 100 वेंटिलेटर बना सकती है Q8. DAS will donate USD 2.9 मिलियन तो इंडिया for its fight against the coronavirus pandemic तो coronavirus महामारी के खिलाफ लडाई के लिए भारत को कौन सा देश करीब 3 मिलियन डॉलर देने वाला है 3 मिलियन डॉलर होता है करीबन 21 करोर रुपे तो इसका सही एंसर है option D. America coronavirus महामारी में सभी देशों को मदद करने के लिए अमेरिका ने 174 मिलियन अमेरिकी डॉलर मतलब करीबन 1300 करोर रुपे के राहत पैकेज का एलान किया है ये 1300 करोर रुपे करीबन 60 देशों में बांटे जाएंगे जिसमें से भारत को मिलेगा 21 करोर रुपे मतलब करीबन 2.9 मिलियन डॉलर Q9 Which state recently provided doorstep pension payment to 58 lakh beneficiaries तो हाली में किस राज ने 58 lakh लाभारतियों को द्वार pension भुकतान प्रतान किया है मतलब pension उनके घर में जाकर पहुँचाया है तो इसका सही answer है option C आंद्रप्रदेश आंद्रप्रदेश की सरकार ने एक दो महीने पहले बहुत ही एक बड़े pension योजना की शुरुआत की है उस योजना के तहद राज के जितने भी बूढ़े लोग विद्वा या सिंगल औरत हैं उन सबी को हर महीने 250 रुपे दिये जाते हैं उसी तरह राज के किंनर और अपंग लोगो को हर महीने 3,000 रुपे दिये जाते हैं और अगर कोई राज में कोई एगर किडनी का पेशेंट है तो उसे हर महीने इलाज के लिए 10,000 रुपे दिये जाते हैं और ये सारे पेंचन इनको इनके घर तक जाकर पहुँचाया जाता है तो अभी हाल ही में अंदरप्रदेश की सरकार ने करीब 58,44,000 लोगों को ये अजाम देने के लिए करिब 50,000,000 वॉलेंटियरों को मोबाइल फोन दी गई और टेक्नलोजी की मदद से इनोंने लोगों के घरों तक जाकर पेंचन पहुचाया और अगर आंज प्रदेश राज की बात करें तो यहां की राजधानी है अमरावती लेकिन हैधराबाद भी की राजधानी में आती है यहां के मुख्यमंत्री है श्री वाईएज जगन मोहन रेड़ी और यहां के राजपाल है श्री बिश्वा भूशन हरी चंदन Question 10 Dash who co-invented the Duckworth Lewis method died on April 1st 2020 तो Duckworth Lewis विधी का सहविश्कार करने वाले कौन थे जिनका 1 अप्रील 2020 को निदन हो गया जे कोई cricket का खेल बारिस या खराब मौसम के चलते आधा खेल कर ही रोक दिया जाता है तो विजेता कौन होगा इसको decide किया जाता है Duckworth Lewis method से तो इसके जो सर अविश्कारक थे Tony Lewis इनका अभी 1 अप्रील को निदन हो गया है इस Duckworth Lewis method का विश्कार किया था Frank Duckworth और Tony Lewis ने मिलकर इसलिए इसका नाम रखा गया था Duckworth Lewis method Question 11 Which state government has launched an online cultural competition Mo Prativa? तो किस राध सरकार ने Mo Prativa नाम का एक online Sanskritic प्रतियोगिता शुरू की है? तो इसका सही answer है option C, Odisha चुकि पूरे देश भर में lockdown लगा हुआ है और बच्चे स्कूल जा नहीं रहे सब घर में बैठ हैं तो वो बोर ना हो इसलिए Odisha की सरकार ने UNICEF के साथ मिलकर एक online competition Mo Prativa शुरू की है इस app के माधियम से राज के बच्चे मन लगाने के लिए painting competition, slogan लिखने का competition, छोटी-छोटी कहानियों लिखने का competition और कवीता के competition में भाग ले सकते हैं Question 12, which state recently celebrated उतकल दिवस on 1st April तो 1 अप्रील को किस राज ने उतकल दिवस मनाया है तो इसका सही answer है option C, Odisha ये जो उतकल दिवस है इसी को Odisha दिवस भी बोला जाता है ये Odisha के स्थापना दिवस के तोर पर मनाया जाता है जिसकी स्थापना 1 अप्रील 1936 में की गई थी और ये उतकल दिवस ना सिर्फ Odisha बलकि उन सभी शहरों और गाउं में मनाया जाता है जहां Odisha के लोग बसते हैं अब बार बार ओरीसा का जिक्र हो रहा है तो देख लेते हैं जो ओरीसा है यहां की राजदानी है भूबनेशवर यहां के मुख्य मंत्री है श्री नवीन पतनायक और यहां के राजपार है श्री गनेशी लाल Q3. RBI announced the merger of 10 state-run banks into 4 lenders from on Dash तो RBI ने यहां मैंने answer लिख दिया है तो अब देख सकते हैं RBI ने एक अप्रील से 10 से राजसंचालित बैंकों को अब 4 बैंकों में तबदील कर दिया है मतलब अब Punjab National Bank, United Bank और Oriental Bank of Commerce जुड़ जाएंगे और इनका नाम रह जाएगा Punjab National Bank वहीं Union Bank, Andra Bank और Corporation Bank एक हो जाएंगे और नाम रह जाएगा Union Bank of India फिर Indian Bank और Eliabad Bank एक हो जाएंगे और नाम होगा Indian Bank और आकरी है कि Canera Bank और Syndicate Bank एक हो जाएंगे लेकिन नाम Canera Bank ही रहेगा Q14. Which bank has recently launched banking services on WhatsApp? तो हाली में किस bank ने WhatsApp पर banking सेवाई शुरू की है? तो इसका सही एंसर है Option B, ICICI Bank चुकि लॉगडाउन के चलते लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल सकते हैं इसलिए ICICI Bank ने एक WhatsApp banking सेवा शुरू की है जिन किसी का भी ICICI Bank में सेविंग एकाउंट है वो तो आराम से WhatsApp से इस सेवाओं का लाब उठा सकते हैं जिस आदमी का ICICI Bank से सिर्फ credit card है वो इस सेवा का इस्तिमाल करका अपने card को block या फिर unblock कर सकते हैं और जिस आदमी के पास ICICI Bank का account है ही नहीं वो इस WhatsApp banking के तुरू ये देख सकते हैं कि उनके नजदीकी ICICI Bank का ATM और branch कहां पे स्थित है तो 2021 में जो विश्व Athletics Championship होने वाला था उसको किस साल तक के लिए टाल दिया गया है तो इसका सही एंसर है option A 2022 वैसे तो World Athletics Championship 2021 में होने वाला था और coronavirus तो इस साल है तो इसे टालना नहीं चाहिए था लेकिन फिर भी जो चुकी Tokyo Olympics 2021 के लिए टाल दिया गया है और दोनों ही इवेंट एक साल ना हो इसलिए World Athletics Championship को वर्ज 2020 के लिए टाल दिया गया है और ये फैसला विश्व Athletics और अंतराष्टी ओलम्पिक समीती ने मिल कर लिया है Question Soler Who has approved $1 billion emergency fund for India to help tackle COVID-19 pandemic तो भारत को coronavirus महमारी से निपटने में मदद के लिए एक बिलियन डॉलर के emergency fund को किसने मनजूरी दी है एक बिलियन डॉलर होता है करीबन 7000 करोर रुपे तिसका सही एंसर है option A विश्व बैंक विश्व बैंक ने भारत को coronavirus महमारी से निपटने के लिए एक बिलियन डॉलर मतलब करीबन 7100 करोर रुपे की लोन दी है और इसके सांथ सांथ पूरे दुनिया को coronavirus से लजने के लिए विश्व बैंक अलग से 14000 करोर रुपे बांट रहा है Queshan 17 Who has developed bio suit for medical practitioners who treat COVID-19 patients तो COVID-19 रोगियों का इलाज करने वाले चिकितसा चिकितसकों के लिए bio suit किसने विक्सित किया है वैसे तो हमारे भारत के सभी doctor coronavirus मरीजों का इलाज करते समय gloves और mask का इस्तमाल करते हैं लेकिन फिर भी उन्हें संक्रमन का खतरा रहता है तो पूरी तरह से उन्हें सुरक्षा पदान करने के लिए भारत की जो रक्षा प्रनाली बनाने वाली एजंसी है DRDO इन्होंने इनके लिए एक bio suit बनाया है ये raincoat सा दिखने वाला ऐसा suit होगा जो डॉक्टरों को पूरी तरह से सुरक्षित रखेगा Queshan 18 NASA is going to set up Dash the first human base camp on south pole of moon तो अमेरिका की जो space agency है NASA ये चंद्रमा के दक्षनी दुरूव पर पहला मानाव आधार शिव स्थापित करने जा रही है तो बात ही कि इसका क्या नाम होगा तो इसका सही answer है option A Artemis अमेरिका की जो space agency है NASA ये वर्ष 2024 तक अंत्रिक चात्रियों को चांद पर भेजने की योजना बना रही है और इसी के लिए ये चांद के दक्षिनी छेत्र में एक base camp बनाएगी और उस base camp का नाम होगा Artemis ये base camping छोटा घर जैसा ही होगा जो अंत्रिक चात्री वहां रहने और अपने प्रयोग के लिए इस्तिमाल करेंगे Question 19 When was the International Day for Mind Awareness observed recently? तो हाली में खान जागरुकता के लिए अंत्रास्टिय दिवस का मनाय गया था? तो इसका सही answer है option C 4 April 2005 की Landmine Monitor Report के अनुसार 84 ऐसे देश हैं जहां Landmine लगे वे हैं और उनका पता भी नहीं है किसी को और इसके चलते हर साल करीब 15,000 से 20,000 लोग इस पर चढ़ने के चलते अपनी जानगवा देते हैं तो इसी दिक्करत के चलते United Nations की जब General Assembly चल रही थी वर्स 2005 में तो उन्होंने हर साल 4 अप्रील को International Day for Mind Awareness घोशित कर दिया तब से मतलब वर्स 2006 से यह हर साल 4 अप्रील को मनाया जाता है Question 20 Which Airlines operated India's first cargo on seat flight तो भारत की पहली cargo on seat flight किस airlines ने संचालिद की Generally जो सामान ढोने वाले प्लेन होते हैं वो अलग तरक से दिखते हैं और जो सामान होता है वो अंदरूनी छेतर में रखा जाता है लेकिन पहली बार ऐसा भारत में हुआ है कि जो नॉर्मल आदमियों को ले जाने वाले प्लेन हैं उसमें सामान भर कर लाए गया है और ये सामान सीटों पे रखा गया था और इसलिए उन्हें cargo on seat flight कहा जा रहा है तो भारत की जो सबसे पहली cargo on seat flight है वो स्पाइस जेट ने संचालित की है और ऐसा तब हुआ जब स्पाइस जेट की जो 2737 पैसेंजर एरकाफ्ट मतलब लोगों को ले जाने वाली जो प्लेन है वो दिल्लेश से चन्नाई दवाईयां लेकर जा रही थी Question 21 How much money will be credited in all women जन्धन योजना accounts तो सभी महिलाओं के जन्धन योजना खातों में कितने पैसे जमा करवाई जाएंगे ये जो जन्धन खाते होते हैं वो केन सरकार के द्वारा खुलवाई गये थे और इसमें कोई minimum balance की आवश्यक्ता नहीं होती है तो करी महिलाओं के ऐसे जन्धन खातों में केन सरकार के द्वारा पांच पांच सो रुपे जमा करवाई जाएंगे Question 22 Who launched India's first coronavirus hospitalization insurance corona care तो भारत का पहला coronavirus hospitalization भीमा corona care किस ने शुरू किया है तो इसका सही answer है option D Phone Pay बढ़ है coronavirus महमारी में जो भी वैकती अगर coronavirus से संक्रमित पाया जाता है और अगर उसे इलाज के लिए hospital में भरती किया जाता है तो ठीक होने के बाद एक hospital का अच्छा खासा बिल ज़रू बन जाता है तो इसी दिक्कत का निवारन करने के लिए जो app है phone पे इन्होंने बजाज एलियान जेनरल इंशुरेंस के साथ मिलकर Corona Care नाम का एक insurance package launch किया है इसकी कीमत होगी सिर्फ 156 रुपए मतलब 55 साल तक का कोई भी आदमी सिर्फ 156 रुपए में 50,000 रुपए तक एक insurance कवर ले सकता है Question 23 How much money has been released to the states to deal with the coronavirus epidemic? तो Corona virus महमारी से निपटने के लिए राज्यों को कितना पैसा जारी किया गया है? तो इसका सही answer है option A 17,287 करोर रुपए Question 24 Who has been appointed as the new chairman of NASCOM? तो NASCOM के नए अध्यक्ष की रूप में किसे निउट किया गया है? तो पहले तो बात है कि क्या है ये NASCOM? भारत की जितने भी बड़े और छोटे software company है उन सभी का एक संगठन है जिससे NASCOM बोला जाता है और इस NASCOM का full form हो गया National Association of Software and Services Company इसका गठन हुआ था 1988 में और वरतमान में इसका headquarter है नई दिल्ली में तो इसी के नए अध्यक्ष की रूप में भी चुना गया है प्रवीन राओ को कुशन 25 गाईज ये चुकी आकरी कुशन है इसका answer आपको comments में देना है तो ये कुशन है तो विश्व स्वास्त दिवस हर साल दुनिया भर में कब मनाया जाता है? तीन अप्रील, पाँच अप्रील, छे अप्रील या फिर साथ अप्रील और गाईज अगर आप ये PDF डाउनलोड करेंगे तो answer आपको सबसे last page में मिलेगा तो गाईज ये था हमारा आज का विडियो आपको कैसा लगा प्लीज comment box में बताएं और अगर आपने subscribe नहीं किया है मेरे चैनल को तो please subscribe करें और notification के लिए bell icon दबाएं और अगर आप PDF डाउनलूड करना चाहते हैं तो link description में है Thanks for watching